हेलो दोस्तों आज मैं अभी सेक्टर थाइस में रोणी में और आज मैं रिवी करूंगा अपनी सुजू की एक्सेस 125 का यहां आने का बेसिकली पार्क में मैं रिवी इसलिए करना हूं कि यहां पीसफुल महावल होगा और आपको जो शो श्रावनी सुनाई देगा तो आप ध कि 8,900 किलोमेटर चल चुकी है तकरी में है यह उलके उलके स्क्रैचेस है क्योंकि एक बार स्किड कर गेती है और एक बार मेरे भाई से ही गिर गेती ही इसलिए को दिखा देता हूं इसके लुप कैसी है यह मैट प्लेक प्लर है वे डिस्क के साथ सबसे टॉप मोडल जो है यह इसके अंदर है चार्जिंग पोर्ट है यह आपको स्टार्ट करके दिखाए नहीं कि इसलिए एक जैक्ट है अज़र अंज़र्ट हैं इसको ठीक ठाग लंबी ट्रिप पर यह जा चुका हूं सबसे बड़ी बाद है एवरेज अच्छी देती है मेर को मिली आवरेज की ओल्मस 48-250 किलोमेटर पर लिटर एज आवरेज बागी डिपेंड करता है आप सो कैसे चलाते हो जैसे हलके फुल की जो डैंट है यह मैंसे बस कड़ करती किर गई थी उसके वज़े से है जैसे हैं यहां से स्किड़ आया हुआ है यहां से निशान पड़ा हुआ है कि साथरा कसा है यह ठीक कर लोगा इंशुरेंस के इंदर है 5 यह जिश्ए मैं एक होगा सुजूकी की बिल्ड क्वाल्टी काफी अच्छी है दोबा स्किड़ होने के बाद भी है ज्यादा इसमें कोई डैमेज नहीं आया है काभी अच्छी है तो मैं यहीं काऊंगा अगर आप स्कूटर या कुछ लेना चाते हैं 125 में तो यह बैस्ट ऑप्शन है क्योंकि तर इंजन रिलाइबल होता है सुजुकी का और आपको लोंग लास्टिंग लाइफ देगा अब इसके अंदर चार्जिंग का पॉर्ट नहीं लगा है तो एक छोटा सा रिव्यू दा दोस्तों और आपको ऐसी वीडियो देखनी है अन्वोक्सिंग की रिव्यूस की और नेचर विलो की तो मैं बनाते रहता हूं आप में चैनल को सब्स्राइब कर लिए पवन अंतेल के नाम से और ऐसी नेक्स वीडियो में मिलते हैं और यह होंगा कि अगर आपको स्कूड लेना तो सुजी एक्सिस वन अब बेस्ट है वन टोट है रिलाइबल भी है अच्छी आवरेज भी देगा और लोंग लास्टिंग होगा ठीक है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू